We are going to learn about the how to create match cut और फ्लैश इफेक्ट्स। बहुत ही इजी तरीके से हम लोग इसको क्रिएट कर सकते हैं inside a Premiere Pro. Just हम लोग को फ्रेम को मैच करना है, उसके लिए दो टेक्निक्स हम लोग को यूज करनी होगी।
सो फर्स्ट मैंने यहाँ पे विजुअल लिया है, तो दो फुटेज है उसको सिंक करते हैं, ठीक है। अपने हिसाब से अकॉर्डिंग टू बेस्ट शॉट दीजिए वहाँ पे और उसको कट करके अरेंज कर दीजिए। ओके, मैं कट कर रहा हूँ दोनों, थोड़ा सा अरेंज करते हैं इसको टाइमलाइन पे। ओके, टाइमलाइन को जूम कर रहा हूँ थोड़ा सा। ओके, उसके बाद यहाँ पे ग्रिड कंट्रोल आर प्रेस करेंगे और एक ग्रिड लाइन लेंगे। मैं नोज़ को टारगेट कर रहा हूँ, आप आइज़ को भी टारगेट कर सकते हैं। मैं नोज़ को टारगेट कर रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे। ओके, सो थोड़ा सा अरेंज कर लीजिए और दूसरे क्लिप्स में जाइए। अगेन मेक श्योर आपका फोर के होना चाहिए फुटेज। एंड फिर से इस क्लिप को हम लोग क्या करेंगे, पोजीशन और स्केल चेंज करेंगे। स्केल चेंज करने का टाइम को आपको ध्यान देना है कि आपका प्रोपोर्शनली ठीक रहना चाहिए। देख सकते हैं ब्लैक कलर का बैकग्राउंड दिख रहा है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, स्केल अप कर देंगे और पोजीशन चेंज करते रहेंगे जब तक नो सेंटर पे नहीं आता जिस अलाइनमेंट पे हम लोगों ने दूसरे फुटेज को रखा था। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, फ्लैशी इफेक्ट्स और मैच कट इफेक्ट्स बना सकते हैं जो कि बड़े-बड़े क्रिएटर्स यूज करते हैं, जैसे dhruv rathee, अली अब्दाल क्लिप्स यूज करते हैं। देख सकते हैं बहुत ही इफेक्टिव है। तो इसका रेंडर आउट दिखाते हैं, तो देख सकते हैं। मेक श्योर इसमें दो चीज़ आपको ध्यान देना है, फोर के फुटेज होना चाहिए और हाई क्वालिटी फुटेजेस होना चाहिए। तो इस तरीके का एक इफेक्ट्स बन के आ जाता है यहाँ पे, देख सकते हैं। अब इस ग्रिड को हम लोग कैसे हटा सकते हैं, आपको सिंपली ड्रैग एंड डाउन करना है इस तरीके से, कंट्रोल आर प्रेस करने से ग्रिड बंद हो जाएगा फिर। तो इस तरीके से एक बहुत ही अमेजिंग मैच कट, मैच कट यहाँ पे हम लोग बना सकते हैं जो कि बहुत ही इंगेजिंग और ट्रेंडी है।